बांका जिला के शंभूगंज प्रखंड मुख्यालय स्थित उच्च विद्यालय में बनाए गए क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे एक प्रवासी मजदूरों का अव्यवस्था को देखकर आवाज उठाना इस कदर महंगा पड़ गया कि उसके साथ बेरहमी से मारपीट कर उसका हाथ ही तोड़ डाला। इसके बाद से वहां बवाल मचा हुआ है। एक तरफ जहां उसके परिजन उसकी शिकायत जिला प्रशासन से लेकर पटना तक के अधिकारियों से करने की बात कर रहे हैं और इसकी उच्च स्तरीय जांच कराने की मांग करने की बात कह रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ शंभूगंज के प्रशासनिक पदाधिकारी का कहना है कि ये प्रवासी मजदूर क्वारंटाइन सेंटर से भाग गया था, जहां उसे फिर से पकड़कर लाने गए सभी पदाधिकारी व स्वास्थ्यकर्मियों को गाली गलौज करता फिर रहा था। उन्होंने हाथ तोड़े जाने की घटना से साफ इनकार किया। जानकारी के अनुसार शंभूगंज प्रखंड क्षेत्र के हरेक गांव के मजदूरी करने दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, पंजाब आदि जगहों पर गए प्रवासी मजदूरों को वापस लौटने के साथ ही क्वारंटाइन किया जा रहा है। जहां शंभूगंज प्रखंड क्षेत्र में ही प्रवासी मजदूरों को क्वारंटाइन किया गया था, अनियमितता को लेकर आवाज उठाना शुरू कर दिया। क्वारंटाइन में रह रहे पीड़ित मजदूर का आरोप था कि उसके साथ बेरहमी से मारपीट कर हाथ तोड़ दिया गया है। उधर शंभूगंज क्वारंटाइन सेंटर के नोडल पदाधिकारी सीओ परमजीत सिरमौर ने बताया कि उक्त युवक क्वारंटाइन सेंटर से भाग गया था, जिसे झगड़ा गांव के समीप से पकड़कर लाया गया है। हाथ कैसे टूटा या चोट कैसे लगा उसे मालूम नहीं है।
भाइयों ये देखो, ये शंभूगंज का क्वारंटाइन सेंटर है। ये देखो, ये शंभूगंज का खाना है, इसमें कीड़ा निकल गया, इसीलिए हम लोग हम लोग का भाई इसीलिए ये खाना पर से उठ गया। देखो भाइयों, ये शंभूगंज का क्वारंटीन सेंटर है। ये देखो, ये शंभूगंज के तरफ से हम लोग को खाना है। हम लोग रात में दस बजे बांका डिस्ट्रिक्ट से आए हैं, सिकंदराबाद में रहते थे। देखो भाइयों, सब।
मैं शंभूगंज प्रखंड में कर्नाटक से आया हुआ लड़का हूँ। मेरा पंचायत पकड़िया है। मेरे को बहुत पुलिस ने मारा है सीओ साहब के कहने के बाद। मैं खाने का विरोध कर रहा था, ड्राइवर और तीन पुलिस वाले ने मिलके बहुत मारा है मुझे। और मैं बोला कि इलाज मेरा करवा दो, तो बोल रहा है तेरे ऊपर बहुत केसेस हो जाएंगे, तुमको मालूम नहीं प्रशासन से लगने का काम, शांत रहो, जो देते हैं वो खाओ, नहीं तो इतना डंडा मारेंगे जो कभी तुम याद करके भी नहीं आओगे शंभूगंज, समझ जाओ। और मेरे को तीन दिन से मेरा हाथ टूटा हुआ है और बोलता है कि बोल दो हॉस्पिटल में जाके कि मैं गिर के टूट गया मेरा। मैं आपको फोटो भी शेयर किया हूँ सर, मैं प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए।
देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई, भगवान कितना बदल गया इंसान। एक जमाने में मशहूर गाना आज के माहौल में कितना सटीक बैठता है, यह इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इंसान अपनी क्षणिक लोलुपता की वजह से सारे रिश्ते नाते भूलकर बस अपनी खुशी के लिए कुछ ऐसा कर बैठता है जो उसे सारी दुनिया में कहीं भी माफ़ी के लायक जगह नहीं होती। मामला Barahat थाना क्षेत्र के बेलू टीकर का है, जहां शनिवार की सुबह जैसे ही लोगों की आंख खुली, यह खबर उनके कानों तक पहुंची कि गांव की पारो देवी की गला दबाकर उसके बेटे ने उसकी हत्या कर दी है।
जिसने भी इस बात को सुना सदमे में रह गया और पारो देवी की घर की ओर दौड़ पड़ा। लोगों ने मामले की जानकारी स्थानीय पुलिस को दी, जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मृतका के शव को अपने कब्जे में ले लिया, जिसके बाद इस हत्याकांड के आरोपियों के संदिग्धों की तलाश शुरू हो गई, जिसमें पुलिस का पहला शक जमीन विवाद पर गया, जिसको लेकर मृतका के एकमात्र पुत्र बजरंगी कुमार से पूछताछ की गई। पूछताछ में कुछ ऐसी बातें सामने आई कि होश उड़ गए। पुलिस के पूछताछ में पुत्र ने जो बातें बताई, उसने मां और बेटे के रिश्ते को शर्मसार करके रख दिया। बेटे ने बताया कि उसका काफी अरसे से अपने फुफेरे भाई की पत्नी के संग प्रेम प्रसंग चल रहा था और वह उससे शादी भी करना चाहता था, जिसका उसकी मां बार बार विरोध कर रही थी। इस मामले को लेकर कई बार मृतका के द्वारा बेटे की शिकायत स्थानीय पुलिस को भी दी गई थी, लेकिन शनिवार की देर रात जब मां ने अपने बेटे को प्यार से समझाना चाहा तो बेटे ने आपा खोकर उसके गले को तब तक दबाए रखा जब तक उसकी सांसें नहीं निकल गई। यह बात खुद बजरंगी कुमार ने पुलिस को भी पूछताछ में बताया कि उसने किस तरह से अपनी मां का गला दबाकर रखा जब तक उसकी सांसें थम नहीं गई। इधर पुलिस ने अपनी कार्रवाई पूरी करते हुए सबका पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया। हालांकि घटना के बाद मृतका के रिश्ते में भतीजे मनोज कुमार ने थाने में लिखित आवेदन देकर घटना के बारे में लिखा है कि पूर्व में भी बजरंगी अपनी मां के साथ अपने अवैध संबंध को लेकर लड़ता रहता था। बीती रात भी इसी मामले में मां ने जब समझाने का प्रयास किया तो दोनों के बीच कहासुनी हुई और इसी दौरान उसने गला दबाकर मां की हत्या कर दी। दूसरी तरफ पुलिस ने गिरफ्तार आरोपी को पुलिस की कड़ी सुरक्षा में banka जेल भेज दिया।
कर बैठा है माँ, हाँ?
किसके साथ? किसके साथ?
फुफेरी यानी भाभी है उसको लगे रिश्ता में।
हाँ। हाँ। कौन कौन किससे प्र- प्रेम प्रसंग कर रहा है?
वो इनका जो लड़का है बजरंगी कुमार, उससे वो प्रसंग अति प्रेम प्रसंग कर बैठा है।
हाँ।
इसका यानी माँ विरोध करती थी कि अगर तुमको शादी करना है तो तुमको यानी और किसी लड़की कुमारी लड़की से शादी करो।
हम्म। हम्म।
तो यही विरोध करने के बाद वो यहाँ से उसको यानी देता था कि वही रोड़ा है, उसको मार दो उसको।
हम्म।
और ये बराबर हम लोग सब समाज में भी उस बहुत उसको समझा के थक गए हैं सर।
ये ये किसने मारा है?
वो यहाँ तो देखिए देखा कोई नहीं है, लेकिन जब तो यानी वो बिछावन समेट के वो सब समाज को बताएगा कि मेरा माँ इस तरह मर गया, लेकिन वो किसी को नहीं बताया। वो था, हम लोग उस फोन लगा रहे हैं हम लोग कि वो कहाँ है लड़का, तो यहाँ वो नहीं है, वो थाना में जाके बैठा हुआ।
तो संदेह है लोगों को।
हाँ, संदेह उसी पर है सर, वही लड़का पर संदेह है।
इसका जो मृतका का जो बेटा है,
हाँ, उसका बेटा जो है बजरंगी कुमार जो थाना में, उसी पर संदेह है और वही ऐसा घटना किया है।
हाँ।
बीती रात शुक्रवार को मोहना गांव के ग्रामीणों ने एक स्थानीय चोर को दुकान का ताला काटते रंगे हाथ पकड़कर उसकी जबरदस्त पिटाई कर दी, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना Rajoun पुलिस को दी। Rajoun पुलिस ने मौके पर पहुंचकर स्थानीय चोर को अपने साथ Rajoun थाना ले गई, जहां उससे कड़ी पूछताछ की जा रही है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि मोहना गांव में लगातार हो रही चोरी से लोग सदमे में थे और अपने अपने घर में पहरेदारी में लगे हुए थे।
इसी बीच गांव के ही चोर अंकुश कुमार मंडल को ग्रामीणों ने दबोच लिया, जबकि दूसरे बुद्धन पासवान पिता चूल्हा पासवान भागने में कामयाब हो गया। हालांकि गिरफ्तार अंकुश कुमार मंडल ने कई चोरी में संलिप्तता होने की बात कबूली है। वहीं बुद्धन पासवान के पिता चुराए पासवान कई बार जेल से लौट चुका है, जबकि इसका बड़ा भाई एक बार हत्या के केस में जेल जाकर आ चुका है। इस गांव में लगातार दस चोरी होने के बाद ग्रामीण काफी जागरूक थे। अभी हाल में ही इन चोरों ने एक घर को निशाना बनाना चाहा था, जिसके बाद ग्रामीणों के हो हल्ला करने पर वह निकल गया था। लेकिन आज जागरूक ग्रामीणों ने पंकज शर्मा के किराना दुकान का ताला तोड़ते रंगे हाथ पकड़ लिया। वहीं ग्रामीण बताते हैं कि बुद्धन पासवान कई चोरी की घटना को अंजाम दे चुका है। इस धंधे में माता पिता भी उसका पूर्ण रूपेण साथ देते हैं और यही कारण है कि जब ग्रामीणों ने रात में चुरू पासवान के घर पर दस्तक दिया तो पूरे परिवार को छोड़कर भाग चुका था। वहीं सुबह ग्रामीणों ने जाकर दबिश बनाया, लेकिन चोर फरार हो चुका था। ऐसे में गांव में तरह तरह की अफवाहें उड़ रही है कि पिछले दिनों कई तोले सोने और नकदी चोरी की गई थी। अब ग्रामीणों को पूरी उम्मीद है कि चोरी का उद्भेदन हो जाएगा। वहीं थानाध्यक्ष नीरज तिवारी ने बताया कि दूसरा चोर बुद्धन पासवान की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी शुरू कर दी गई है। जल्द ही वह सलाखों के पीछे होगा। एक तरफ bihar सरकार लॉकडाउन में दूसरे राज्यों में फंसे प्रवासी मजदूरों को ट्रेन के द्वारा अपने राज्यों में लाकर स्क्रीनिंग कर इक्कीस दिनों के लिए क्षेत्र में बने क्वारंटाइन सेंटर में भेज रही है, तो वहीं दूसरी ओर क्वारंटाइन सेंटर में प्रवासी मजदूरों के लिए किए गए इंतजाम व्यवस्था की सारी पोल खोल दी है, जिसका ताजा उदाहरण amarpur क्षेत्र के भरको गांव स्थित क्वारंटाइन सेंटर में देखने को मिली। इन सेंटरों में फैली कुव्यवस्था के खिलाफ सेंटरों में रह रहे लगभग 40 प्रवासी मजदूरों ने भरको शंभूगंज मुख्य पथ पर बेंच टेबल रखकर जाम करते हुए जमकर बवाल किया। मजदूरों के द्वारा मुख्य पथ को जाम करने के कारण पथ के दोनों ओर वाहनों की लंबी कतार लग गई। मौके पर जामकर्ताओं ने बताया कि हम सभी हैदराबाद से banka पहुंचे हैं, जहां से जांच के बाद हम सभी को भरको स्थित क्वारंटाइन सेंटर भेज दिया गया। सेंटर में करीब डेढ़ बजे चावल, दाल एवं सब्जी दिया गया, लेकिन सेंटर में न पंखा है न ही बिजली है। पीने का पानी भी काफी गंदा है। सेंटर में छह महिलाएं और इनके साथ छोटे छोटे बच्चे भी हैं। बच्चों के लिए दूध की भी व्यवस्था नहीं की गई है। मजदूरों ने बताया कि अगले दिन 12 बजे तक ना ही नाश्ता मिला और ना ही भोजन। महिलाओं को स्नान करने की भी कोई सुविधा नहीं है। जाम की सूचना मिलते ही थानाध्यक्ष कुमार सन्नी, अवर निरीक्षक प्रभास झा, सहायक अवर निरीक्षक बीके तिवारी पुलिस बलों के साथ जाम स्थल पर पहुंचकर मजदूरों को समझाने का प्रयास करते हुए जाम हटाकर सेंटरों में जाने की अपील की। वहीं सूचना पर banka SDM Manoj Kumar Chaudhary, SDPO Dinesh Chand Srivastava, BDO Saraswati Kumari, CO Sunil Kumar Shah centre पहुंचकर मजदूरों को अतिशीघ्र सभी सुविधा मुहैया कराने का आश्वासन दिया। आश्वासन मिलने पर सभी मजदूर जाम स्थल से उठकर अपने सेंटर पर चले गए। मौके पर पहुंचे पंचायत के सरपंच राकेश शाह ने बताया कि सेंटर की चारदीवारी नहीं रहने की वजह से सेंटर पर रह रहे मजदूर आराम से भरको हाट पर घूमते हैं, जिसके कारण भरको गांव के ग्रामीण कोरोना वायरस फैलने से आशंकित रहते हैं। इन्होंने अधिकारियों से सेंटरों में बांस बल्ला लगाकर चार दीवारी करने की मांग की है ताकि एक भी मजदूर सेंटर से बाहर नहीं जा सके। वहीं इन्होंने प्रवासी मजदूरों से शांतिपूर्वक सेंटरों में रहने की भी अपील की है।
यहाँ फैमिली लोग आए हैं, उसका व्यवस्था नहीं है, ऊपर से रहने के लिए मच्छरदानी नहीं है, न नहाने के लिए टप है, न मग है, न ब्रश की है कोई, न नाश्ता है, न साबुन है, न। और बोला हम लोग को कि बच्चे के लिए दूध मिल जाएगा, मगर वो भी नहीं मिला। हम लोग बड़े हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं, मगर एक साल का डेढ़ साल का बच्चा बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसके लिए हम लोग अभी यहाँ पे प्रदर्शन किए।
खाना ना पानी ना और कुछ। चापाकल में इतना गंदा पानी आ रहा है, छः छः बच्चे पड़े हुए हैं साल छः महीने का, क्या कर सकते।
banka के Barahat प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में बीते रविवार को प्रसव पीड़िता के साथ अवैध वसूली का विरोध किए जाने पर ड्यूटी पर तैनात एएनएम मीना देवी एवं इंदू देवी के द्वारा मारपीट की घटना को अंजाम दिए जाने के मामले में आखिरकार पीड़िता सोनी देवी के द्वारा दिए गए लिखित शिकायती आवेदन पर Barahat थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई। हालांकि इस दौरान आवेदन में सादे कागज पर दस्तखत ले लिए जाने के मामले में खराना गांव की आशा स्वास्थ्य कार्यकर्ता हीरा झा के खिलाफ भी प्राथमिकी दर्ज की गई है। थाने में दिए गए आवेदन में मामले का जिक्र करते हुए पीड़िता ने लिखा है कि प्रसव के दौरान रविवार को ड्यूटी पर तैनात एएनएम के द्वारा पैसा मांगे जाने का विरोध किए जाने पर उसके साथ मारपीट की गई, जिसके बाद सोमवार जब मामले की जानकारी परिजनों को हुई तो तुरंत अस्पताल प्रबंधन ने उसे डिस्चार्ज करते हुए घर भेज दिया, जहां पर पोषक क्षेत्र की आशा स्वास्थ्य कार्यकर्ता घर पर पहुंची और पति को झूठे केस में फंसा देने की धमकी दी। धमकी दिए जाने पर उसने सादे कागज पर हस्ताक्षर भी ले लिया। अब पुलिस मामले की सभी कड़ियों को जोड़कर जांच पड़ताल में जुट गई है। शंभूगंज प्रखंड के सामुदायिक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में प्रसव के बाद बच्चे की मौत से आक्रोशित परिजनों ने जमकर हंगामा किया, जिससे वहां अफरा तफरी का माहौल मच गया। तकरीबन आधे घंटे तक वहां मरीज के परिजन व चिकित्सकों में हील हुज्जत होता रहा, जहां अस्पताल के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अजय शर्मा व स्वास्थ्य प्रबंधक संजय कुमार सिंह के समझाने के बाद आक्रोशित परिजन शांत हुए। जानकारी के अनुसार शंभूगंज प्रखंड क्षेत्र के खोजड़ी गांव के प्रसव मरीज रिंकू कुमारी पति पवन कुमार अपना सुरक्षित प्रसव कराने के लिए सुबह पाँच बजे ही सामुदायिक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र शंभूगंज में भर्ती हुई थी, जहां चार घंटा के बाद प्रसव होते ही बच्चे की स्थिति नाजुक देखकर चिकित्सकों ने बेहतर इलाज के लिए बाहर रेफर कर दिया, जहां इलाज के लिए बाहर ले जाने के क्रम में ही उसकी मौत रास्ते में हो गई। इस घटना के बाद आक्रोशित परिजनों ने जमकर हंगामा शुरू कर दिया। आक्रोशित लोगों का कहना था कि बच्चे को जानबूझकर मारा गया है। परिजनों ने बताया कि अस्पताल में ना तो कोई दवाई है, ना तो कोई सुई। जो भी दवा या सुई लगा उसे बाहर से खरीदकर चिकित्सकों को दिया गया। पीड़ित परिजनों का आरोप था कि चार घंटे तक प्रसव मरीज को चिकित्सकों ने छूने के बाद तो दूर देखा तक नहीं। जब बच्चा पेट में ही मरने के बाद प्रसव हुआ तो उसे बेवजह ऑक्सीजन लगाकर रेफर कर दिया। उधर शंभूगंज सीएचसी के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अजय शर्मा ने बताया कि ऐसी कोई बात नहीं है, मरीज का सही से इलाज व प्रसव कराया गया है। उन्होंने बताया कि बच्चा पेट में ही मिकोनियम पी लिया था, जिसके कारण उसकी हालत गंभीर देख उसे बाहर रेफर कर दिया गया था। लॉकडाउन के बाद प्रवासी मजदूरों का अपने गृह प्रदेश लौटने का सिलसिला जारी है और ये मजदूर काफी जद्दोजहद के बाद भी अपने घर की ओर लौट रहे हैं। ऐसे ही तीन प्रवासी मजदूर शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के बनारस से पैदल ही अपने घर की ओर panjwara बॉर्डर चेक पोस्ट पर पहुंचे, जहां इन्होंने बताया कि बनारस में ये मजदूरी का काम करते थे और लॉकडाउन की वजह से काम बंद हो जाने के बाद से घर लौटना चाहते थे। अंततः ये एक सप्ताह पूर्व वहां से पैदल ही bihar प्रदेश के रास्ते अपने गृह जिला गोड्डा झारखंड के लिए निकले थे। इस दौरान इन्हें कई परेशानियों का भी सामना करना पड़ा। वो अंततः अपने राज्य झारखंड की सीमा पर पहुंचकर काफी अच्छा महसूस कर रहे थे। panjwara चेक पोस्ट पर डॉक्टर दिनेश कुमार के नेतृत्व में मेडिकल टीम ने इनकी जांच की और उन्हें झारखंड की ओर भेज दिया गया। वहीं बॉर्डर चेक पोस्ट पर तैनात मजिस्ट्रेट विभीषण दास, मनोज कुमार भारती और एसआई अरुण सिंह काफी चौकसी बरत रहे हैं। कोरोना महामारी को लेकर banka DM Suharsh Bhagat action mode में दिख रहे हैं। banka डीएम के सख्त निर्देश पर ही शनिवार को Barahat प्रखंड के बीडीओ शशि भूषण साहू प्रखंड क्षेत्र के उरिया पंचायत के लीलावरण के संदीप मंदार आईटी कॉलेज में क्वारंटाइन सेंटर बनाने के उद्देश्य से औचक निरीक्षण किया गया, ताकि लॉकडाउन में बाहर से आने वाले प्रवासियों का स्वास्थ्य परीक्षण कराने के बाद उसे 21 दिनों तक रखा जा सके। बीडीओ ने इसके लिए पंचायत के मुखिया, वार्ड पार्षद, सरपंच, पंच, पंचायत समिति को निर्देश दिया कि परदेशों में फंसे हुए लोग अगर आते हैं तो उन पर सख्त निगरानी रखें, उन्हें क्वारंटाइन सेंटर में रखवाने का कार्य करें और सरकार के दिशा निर्देशों का समुचित पालन करने में अहम भूमिका निभाएं। इस मौके पर बीडीओ शशि भूषण साहू ने बताया कि सरकार के निर्देश का बखूबी पालन किया जाएगा। इसके लिए बाहर प्रदेशों से आए लोगों को स्वास्थ्य विभाग की टीम स्वास्थ्य स्क्रीनिंग करेगी, उसके बाद उनको क्वारंटाइन सेंटर में रहने की अनुमति दी जाएगी। इसके लिए सेंटर में लाइट की पूरी व्यवस्था की जा रही है। नाश्ता और भोजन भी समय के अनुसार दिया जाएगा। इस मौके पर बीडीओ के अलावा ओरिया पंचायत के मुखिया लूसी देवी, सामाजिक कार्यकर्ता श्याम यादव, वार्ड सदस्य उपस्थित थे। banka के amarpur स्थित क्षतिग्रस्त जेठोर पुल का शनिवार के दिन पथ प्रमंडल Dhoraiya के सहायक अभियंता निरंजन कुमार शाह एवं कनीय अभियंता परमानंद सिंह ने औचक निरीक्षण किया। मौके पर उन्होंने बताया कि पुल का पाया संख्या एक, पाँच, दस, बारह, तेरह एवं सत्रह नंबर का एक्सपेंशन ज्वाइन क्षतिग्रस्त है।
इसके अलावा रेलिंग एवं रेलिंग का पोस्ट भी सही स्थिति में नहीं है। पुल की ऊपरी सतह आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त हो चुकी है। हालांकि पिलर एवं इसका फाउंडेशन सही है। अगर इसकी जल्द से जल्द मरम्मती नहीं की जाए तो आने वाले दिनों में भारी वाहनों का आवागमन बाधित हो जाएगा। बताते चले, सन 2015 में इस पुल का निर्माण किया गया था। इस पुल में Rajoun फुनसिया होते हुए कम समय में छोटी व बड़ी वाहन झारखंड राज्य में प्रवेश कर जाते हैं। इस पुल के निर्माण के बाद चिलकावर, भदरार, भतकुंडी, मझौनी, असोता, डुमरिया, जीतनगर, लोहिया, गोपालपुर आदि गांव के ग्रामीणों को छोटी व बड़ी व्यापार करने में आसानी हो रही है। अगर जल्द ही इस पुल की मरम्मती नहीं की जाए तो किसी बड़ी दुर्घटना घटित होने से इनकार नहीं किया जा सकता है।
पाँचवा, दसवां,
दसवां, बारहवां, तेरहवां,
बारहवां, तेरहवां,
सत्रहवां।
सत्रहवां।
पहला, पांचवा, दसवां, सत्रहवां का का एक्सपेंशन जॉइंट
हाँ। हाँ। बारहवां, तेरहवां, सत्रहवां। जी। का एक्सपेंशन जॉइंट।
क्षतिग्रस्त है।
लॉकडाउन में प्रवासी मजदूरों को अपने राज्य वापसी की अनुमति मिलने के बाद कई प्रवासी मजदूर जो विभिन्न राज्यों से ट्रेन के माध्यम से अपने राज्य वापस नहीं आ पा रहे हैं, ऐसे ही कई प्रवासी मजदूर अब अलग अलग साधनों से अपने गृह प्रवेश लौट रहे हैं। शनिवार को सुबह महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और गुजरात में रह रहे ऐसे नौ लोग panjwara थाना क्षेत्र के लोढ़िया खुर्द गांव लौटे, जिसके बाद वहां के मुखिया प्रतिनिधि कुंदन सिंह ने इनके बारे में जानकारी इकट्ठा कर डॉक्टर दिनेश कुमार को सूचित किया। panjwara बॉर्डर चेक पोस्ट पर सभी मजदूरों को एम्बुलेंस के माध्यम से लाकर उनका स्वास्थ्य जांच कराया गया और उन्हें Barahat क्वारंटाइन सेंटर भेज दिया गया।